नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं, अगर जो आप प्रवासी हो, चाहे इंडियन Oman Oman में रहते हो या पाकिस्तानी, बंगाली, अदर किसी कंट्री के रहने वाले हो, Oman में रहते हो, एक्सपेक्ट हो, तो बहुत ही बड़ी खुशखबरी दिया है यहाँ पे Oman के सुल्तान ने। वीजा प्राइस को लेकर पूरा डिटेल इस वीडियो में शेयर करूंगा कि क्या यहाँ पे कितने परसेंट वीजा की फीस जो थी इसको कम किया गया और काफ़ी बेहतरीन अपडेट है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो, साथ ही वीडियो को लाइक कर दो, बेल आइकन को जरूर प्रेस करो ताकि Oman से लेटेस्ट अपडेट आप सभी तक पहुंचती रहे। तो आप सभी को मालूम होगा कि कोरोना वायरस के चलते दुनिया में हर एक जगह देखे, चाहे वो Oman हो गया या अदर किसी सऊदीया, दुबई, बहरीन, कुवैत, कतर, क्योंकि इन कंट्रियों में क्या हुआ, क्या देखा जाए कि जॉब बहुत ज़्यादा है और खासकर वर्करों के लिए देखे तो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे मतलब ऑयल कंट्री है, एक तो रईसी कंट्री है, तो देखे तो यहाँ पे महंगाई हर एक चीज़ की बढ़ रही थी, चाहे वो वीजा मेन तो अगर जो आप अगर जो बाहर के रहने वाले हो तो मेन तो वीजा हो गया या फ्लाइट हो गया। तो यहाँ पे देखे तो Oman सरकार ने जो फैसला किया है वो जिसको देखकर जो देखे तो वो सभी एक्सपेक्ट के लिए, यानी सभी जो प्रवासी Oman में रहते हैं या आना चाहते हैं उन सभी के लिए देखे तो बहुत ही बेहतरीन अपडेट है, क्योंकि Oman के सुल्तान ने यहाँ पे बहुत ही बड़ा डिसीजन दिया है वीजा के फीस को लेकर। आप सभी को मालूम होगा कि अभी कुछ दिनों पहले ही मतलब देखा है तो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर हो गया, उन्होंने ऐलान किया था कि वीजा के प्राइसें बढ़ाई गई थी। वीजा की प्राइसें ऑलरेडी Oman में काफ़ी ज़्यादा हाई बढ़ाई गई थी, लेकिन यहाँ पे देखें तो बहुत ही बेहतरीन अपडेट निकल के आ रही है। मैं भी यहाँ पे देखें तो 90 परसेंट, यहाँ पे देखें तो 89 या 90 परसेंट वीजा का क्या हुआ है, प्राइस को फीस जो थी उसको कम किया गया है, जो काफ़ी बेहतरीन। हालांकि अभी ये आने वाले वक्तों में पूरा डिटेल आएगा, जैसे सभी प्रवासियों का होगा या कुछ इसका टर्म और कंडीशन रहेगा, किन किन, जैसे क्या हुआ था जब कोरोना वायरस चल रहा था कुछ कंपनियों में मतलब 140 रियाल का ही वीजा लग रहा था, टर्म और कंडीशन था उसका, तो उसी हिसाब से इसका क्या क्या टर्म टर्म और कंडीशन रहेगा आने वाले वक्तों में अगले वीडियो में जरूर शेयर करूंगा। जैसे पूरा डिटेल आ जाएगा कि इन इन लोगों का या इन इस प्रकार के जो वर्कर हैं इनका इतना लगेगा। तो और आने और जरूर से वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दे, ताकि Oman से चाहे वो वीजा हो गया या एयरपोर्ट हो गया, लेटेस्ट अपडेट आप सभी तक पहुंचते हैं। तो अगले वीडियो में पूरा डिटेल में वीजा का जरूर शेयर करूंगा कि किनका कितना प्राइस लगेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार।